नमस्कार साथियों, मैं Deepankar Raj आप सभी का फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं और आप सभी को आपकी आने वाली सभी परीक्षाओं के लिए शुभकामनाएं देता हूं। तो देखिए, जितने भी अभ्यर्थी मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, मैं आपको ये सूचित करना चाहता हूँ कि उत्तराखंड में जल्द ही पटवारी लेखपाल भर्ती की विज्ञप्ति जारी होने वाली है। ठीक है, उत्तराखंड पटवारी लेखपाल भर्ती परीक्षा 2021। ठीक है, इसी के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। इसकी जो सामान्य जानकारी है इसके बारे में मैं इस वीडियो में आप सभी से चर्चा करूंगा। ठीक है, तो जल्द ही इस उत्तराखंड में पटवारी और लेखपाल भर्ती परीक्षा की विज्ञप्ति जारी होने वाली है और आप सभी जितने भी जो एस्पिरेंट हैं, जो लोग तैयारी कर रहे हैं, उनको सभी को आपको अलर्ट मोड पे आ जाना चाहिए और यानी अपनी तैयारी बिल्कुल जारी रखनी चाहिए। ठीक है, आज के वीडियो में हम उत्तराखंड पटवारी लेखपाल भर्ती परीक्षा 2021 के बारे में जानेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। हाँ, सबसे पहले मैंने ये एक विज्ञप्ति, एक अखबार की कटिंग को यहाँ पर लिया है। ये जो अखबार की कटिंग है ये अप्रैल की, अप्रैल ला, अप्रैल लास्ट की है। इसमें देखिए, ये अभी की नहीं है, ये लॉकडाउन से पहले लगभग अप्रैल लास्ट की है। तो इसमें देखिए, इसमें जो आया है कि प्रदेश में आने वाली है नौकरियों की बहार। ठीक है, आप इसको देख सकते हैं। इसमें देखिए, प्रदेश में आने वाली है नौकरियों की बहार, खुशखबरी, उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग एक महीने के भीतर शुरू करेगा तीन भर्तियां। ठीक है, तो ये लॉकडाउन से पहले की एक अखबार की कटिंग है। अगर लॉकडाउन अभी नहीं हुआ होता तो ये विज्ञप्ति जारी हो चुकी होती। जिस जो ये उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ये विभिन्न भर्तियां शुरू करने जा रहा है। इसमें आप देखिए, इसमें अगर आप यहाँ देखते हैं, यहाँ पर एक लाइन है, ठीक ठीक है, मैं जो मेन लाइन है उस पर जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, आयोग के सचिव संतोष बडोनी के मुताबिक पटवारी के 460 पद, यहाँ पर देखिए पटवारी के 460 पद, इसके अलावा सहायक लेखाकार के सहायक लेखाकार के लगभग यहाँ पर 500 पद जारी होने जा रहे हैं। इसके अलावा प्रयोगशाला सहायक है, उसके यहाँ पर 300 पद जारी होने जा रहे हैं। ठीक है, तो इतने पद पदों के लिए ये पहले ही पेपर में खबर छप छप चुकी थी। ठीक है, लेकिन अगर ये लॉकडाउन नहीं हुआ होता तो ये पद अभी तक इसकी विज्ञप्ति जारी हो गई होती। ठीक है, तो आपको बिल्कुल अलर्ट मोड पे रहना है, बिल्कुल अपनी तैयारी को जारी रखना है कि ये इनकी विज्ञप्ति कभी भी जारी हो सकती है, क्योंकि आप कोरोना का केस भी घट रहे हैं और हो सकता है जब लॉकडाउन खुले तो इसकी विज्ञप्ति तुरंत जारी हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि 460 पद पटवारी के और सहायक लेखाकार के सहायक लेखाकार के 500 पद हैं और प्रयोगशाला सहायक के 300 पदों पर विज्ञप्ति जारी होगी, ठीक है। तो उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से, ठीक है। बाकी तो इसमें आप कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण है नहीं, आप इन चीज़ों को बिल्कुल ध्यान दीजिए, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब ये देखिए, यहाँ मैंने ये एक नोटिफिकेशन आया था, यहाँ देखिए ये एक नोटिफिकेशन है, इस पर हम चर्चा करेंगे। देखिए ये मैंने विभिन्न, ये मैंने इंटरनेट से ही लिया है और विभिन्न यूट्यूब चैनल्स पर भी आप देखेंगे कि इसके बारे में काफ़ी डिस्कस हो रहा है। आप देखिए तो ये जो नोटिफिकेशन है ये 8 जून 2021 का है, ठीक है। देखिए देहरादून दिनांक 8 जून 2021 को ये जारी हुआ था। तो इसमें <clears throat> पटवारी के कुछ पदों को बढ़ाने की बात कही गई है। देखिए प्रेषक ये गीता सरस अनुसचिव उत्तराखंड शासन के द्वारा ये दिया गया है। सेवा में आयुक्त एवं सचिव राजस्व परिषद उत्तराखंड देहरादून, राजस्व अनुपात 1। अब इसका जो विषय है, विषय क्या है देखिए, जो इसका विषय है राजस्व उपनिरीक्षक मैदानी के रिक्त पदों पर पूर्व प्रेषित अधिवाचन में संशोधन एवं शीघ्र भर्ती किए जाने के संबंध में, ठीक है। राजस्व उपनिरीक्षक यानी पटवारी इसको कहते हैं। तो पटवारी मैदानी या निरीक्षक या और लेखपाल के जो मैदानी में, मैदान में उसको लेखपाल कहते हैं, ठीक है। तो जो इसके रिक्त पदों पर जो पूर्व प्रेषित विज्ञप्ति थी, जो पूर्व प्रेषित विज्ञप्ति, पूर्व प्रेषित जो अधिवाचन इसमें था, उसमें कुछ संशोधन किया गया है। उसके संशोधन किए जाने के संबंध में ही ये एक नोटिफिकेशन आया है, एक सूचना दी गई है। इस पर हम देखते हैं इसमें क्या-क्या है, ठीक है। तो इसमें देखिए, देखिए महोदय, उपयुक्त विषयक प्रदेश अध्यक्ष उत्तराखंड लेखपाल संघ देहरादून के पत्र संख्या 10 दिनांक 31 पाँच 2021 छाया प्रति संलग्न का कृपया संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसमें राजस्व उपनिरीक्षक मैदानी के रिक्त पदों पर पूर्व प्रेषित अधिवाचन अधियाचन के सापेक्ष वर्तमान में रिक्त पदों की संख्या अधिक होने के दृष्टिगत रिक्त पदों के अधियाचन को दिसंबर 2021 के स्थान पर वर्ष दिसंबर 2022 तक किए जाने तथा 10% अतिरिक्त जोड़ते हुए संशोधित अधियाचन उपलब्ध कराने एवं उक्त पदों पर शीघ्र भर्ती किए जाने हेतु संबंधित को निर्देशित किए जाने का अनुरोध किया गया है, ठीक है। तो ये अनुरोध किया गया है लेखपाल संघ द्वारा, पटवारी लेखपाल संघ द्वारा कि जो उसका जो जो इसकी विज्ञप्ति है वो दिसंबर 2021 के स्थान पर, देखो अधियाचन को दिसंबर 2021 के स्थान पर दिसंबर 2022 तक किए जाने का अनुरोध किया गया है और इसमें 10% जो पद हैं उनको जोड़ने का अनुरोध किया गया है, ठीक है।
अतः इस संबंध में मुझे ये कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया उपरोक्तानुसार विषयगत प्रकरण का तत्काल परीक्षण कर अग्रेतर आवश्यक कार्रवाई करते हुए कृत कार्रवाई से शासन को अवगत कराने का कष्ट करें। ठीक है, तो इसके बारे में, और ये किसका है, भवदीय डॉक्टर आनंद श्रीवास्तव अपर सचिव। ठीक है, तो अपर सचिव देखिए जो राजस्व उप निरीक्षक जो के जो पद हैं उसका जो अधियाचन है वो दिसंबर 2021 तक का है, तो उसके स्थान पर 2022 तक किए जाने का अनुरोध किया गया है। किसके द्वारा ये किया गया है? लेखपाल, उत्तराखंड लेखपाल संघ के द्वारा, लेखपाल संघ देहरादून के द्वारा ये अनुरोध किया गया है कि जो इसकी, इसका जो अधियाचन है वो, वो दिसंबर 2021 के स्थान पर वर्ष दिसंबर 2022 तक इसका अधियाचन करने की का अनुरोध किया गया है। इसके अलावा इसमें 10% पद बढ़ाने का अनुरोध भी उत्तराखंड लेखपाल संघ देहरादून के द्वारा किया गया है। और इस संबंध में जो डॉक्टर आनंद श्रीवास्तव अपर सचिव हैं, उनका जो बयान, उनका जो उन्होंने क्या कहा है देखिए, अतः इस संबंध में मुझे ये कहने का निर्देश हुआ है कि कृपया उपरोक्तानुसार विषयगत प्रकरण का तत्काल परीक्षण कर अग्रेतर आवश्यक कार्रवाई करते हुए कृत कार्रवाई से शासन को अवगत कराना कष्ट, कराने का कष्ट करें। मतलब कि इस संबंध में आगे की कार्रवाई करते हुए इससे संबंधित जानकारी का जानकारी को उच्च अधिकारियों को अवगत कराने का कष्ट करें, इसमें ऐसी बात कही गई है। तो इसकी संभावना ये आप इस नोटिफिकेशन से लगा सकते हैं कि इसके पद बढ़ने की प्रबल संभावना है। तो अभी लगभग साढ़े चार सौ के पद, साढ़े चार सौ से अधिक के पद इसमें आने वाले हैं, तो हो सकता है दस प्रतिशत पद अगर इसमें और जुड़ जाते हैं तो इनकी संख्या लगभग पाँच सौ या पाँच सौ के पार चले जा, जा सकती है। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ देखिए, ये कुछ मैंने इंटरनेट से ये साम, ये सूचना जुटाई है, जो इंटरनेट पर ये चीज़ें चल रही हैं अभी। ये कोई विज्ञप्ति नहीं है, केवल एक सूचना, एक नोटिफिकेशन सा देखिए जो विभिन्न साइट वेबसाइट वेबसाइट्स पर चल रही है। ठीक है, तो आप इसमें देखिए, अभी विज्ञप्ति इसकी जारी नहीं हुई है, मैं पहले कह रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, यूके पटवारी लेखपाल recruitment 2021 apply for 464 Uttarakhand Patwari jobs. देखो इसमें जो संख्या बताई गई है वो 464 बताई गई है। इसमें ये पद बढ़ने की पूरी संभावना है। ठीक है, इसमें आगे देखिए है UK Patwari Lekhpal recruitment 2021 apply for 464 Uttarakhand Patwari jobs. ठीक है, ये यहाँ पर भी चार सौ चौंसठ पदों की बात कही गई है। Uttarakhand Patwari Lekhpal recruitment 2021 Uttarakhand राजस्व विभाग द्वारा चार सौ चौंसठ उत्तराखंड पटवारी लेखपाल जॉब्स को पूर्ण रूप से भरने के लिए यूके पटवारी लेखपाल भर्ती 2021 नोटिफिकेशन जारी की गई है। जिन कैंडिडेट्स ने अपनी शैक्षिक योग्यता पूरी कर ली है, यूके स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स की खोज कर रहे हैं, वे नीचे दिए गए विवरणों को उसको ध्यान से पढ़ें था जब W W dot revenue dot U K dot G O V dot in पर आवेदन करें। मतलब कि अभी आवेदन शुरू नहीं हुआ है, ठीक है। ये एक, एक नोटिफिकेशन, एक सूचना डाली गई है इंटरनेट पर, ठीक है। आगे चलते हैं। यहाँ देखिए ये कुछ सूचना मैंने जुटाई है, आप इसमें देखिए W W W revenue dot U K dot G O V dot in patwari लेखपाल रिक्रूटमेंट, ठीक है। जो, जो टेस्ट इसका कराएगा, तो ऑर्गेनाइजेशन नेम है यहाँ पर, वो कौन कराएगा, Uttarakhand subordinate service selection commission यानी यू के एस एस सी इसका ये परीक्षा को कराएगा। नेम और नेम ऑफ द पोस्ट क्या है, नेम ऑफ द पोस्ट है पटवारी। नंबर ऑफ वैकेंसी इसमें 460 पद लगभग है, अगर बढ़ जाते तो लगभग 500 पद के करीब हो जाएंगे। इसके अलावा जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो अनाउंस लेटर, मतलब कि अभी इसकी जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो निर्धारित नहीं हुई, तो इसकी सिलेक्शन प्रोसेस परीक्षा के आधार पर होगी। अभी अनाउंस लेटर, अभी आगे आगे इसकी सूचना दी जाएगी। एग्जाम डेट अनाउंस लेटर, मतलब एग्जाम डेट आगे इसकी सूचना दी जाएगी, उसका अनाउंसमेंट आगे किया जाएगा। एप्लीकेशन सबमिशन डेट, ये भी अनाउंस लेटर, ठीक है। जो एप्लीकेशन सबमिशन डेट यानी जो उसका परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि वो भी आगे अनाउंस की जाएगी, अभी ये इसकी विज्ञप्ति जारी नहीं हुई है, ठीक है। आगे चलते हैं और कुछ और सूचना है, जो सिलेक्शन प्रोसीजर है कि किस तरीके से इसके इसका सिलेक्शन होगा, इसके सिलेक्शन की प्रोसेस क्या है। फिजिकल टेस्ट होगा and written exam, physical test and written exam इसके के द्वारा इसका सिलेक्शन होगा। इसमें एक फिजिकल टेस्ट भी होता है और रिटन एग्जाम भी इसका होता है, ठीक है। आगे चलते हैं। इसके अलावा जो एम्प्लॉयमेंट प्लेसमेंट है वो उत्तराखंड स्टेट, जो एम्प्लॉयमेंट प्लेसमेंट है उत्तराखंड स्टेट में होगा, उत्तराखंड के स्टे, उत्तराखंड स्टेट के विभिन्न स्थानों पर इसका प्लेसमेंट होगा, आपको भेजा जाएगा नियुक्ति के बाद। इसके बाद एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी है उत्तराखंड स्टेट गवर्नमेंट जॉब, यानी उत्तराखंड स्टेट के, की ही ये जॉब है, उस उत्तराखंड स्टेट गवर्नमेंट जॉब आप उत्तराखंड स्टेट में सर्विस करेंगे। जो एप्लीकेशन मोड है वो ऑफलाइन प्रोसीजर, देखो इसमें ऑफलाइन फॉर्म भी जमा करना होता है, इसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यमों से फॉर्म सबमिट करना होगा, क्योंकि जो आप ऑनलाइन करेंगे उसकी हार्ड कॉपी शायद जमा करनी होती है हर डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग, ठीक है। आगे देखते हैं, जब विज्ञप्ति आएगी तो उसमें कुछ क्या इसके निर्देश दिए जाएंगे, उसके अनुसार आप लोग अपना कदम आगे बढ़ाएंगे। और पोस्टल एड्रेस है district collector collectorate office Uttarakhand. देखो अब आप देखो आ, मैंने कहा ना कि जो आप इसकी हार्ड कॉपी जमा करेंगे वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट में करेंगे, जहाँ जिलाधिकारी कार्यालय में, हर ज़िले में जिलाधिकारी जिलाधिकारी कार्यालय में आप इसका अपने फॉर्म की हार्ड कॉपी जमा करेंगे, उसमें सारे भी जितने भी आपके शैक्षिक प्रमाण पत्र हैं उनको भी जमा करेंगे। Official website W W W dot revenue dot U K dot G O V dot in, इसकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। तो ये सूचना आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण है। आगे चलते हैं।
आप देखिए, मैं यहाँ पर पटवारी भर्ती परीक्षा के बारे में थोड़ी सी जानकारी देना चाहता हूँ। पटवारी होता क्या है, पटवारी या लेखपाल, ठीक है, इसके बारे में देखते हैं। पटवारी या लेखपाल राजस्व विभाग में ग्राम लेवल का अधिकारी होता है। इन्हें विभिन्न स्थानों पर अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसे कारनाम अधिकारी और सान सान बोगरू, लेखपाल, उत्तर प्रदेश में इसको लेखपाल कहा जाता है आदि। यह भारतीय भारतीय उपमहाद्वीप के ग्रामीण क्षेत्रों में सरकार का प्रशासनिक पद होता है। ये अपने हलके अपने हलके के भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करते हैं। अपने हलके या अपने स्थान के भूमि संबंधी विवाद का ये निपटारा करते हैं। भूमि का सीमांकन, म्यूटेशन, विरासत, हैसियत प्रमाण पत्र, जाति, आय, निवास, आपदा आदि जैसे अनेकों कार्य करते हैं। अपने क्षेत्र का निरीक्षण का कार्य इन्हीं का है। ये महत्वपूर्ण बिंदुओं और प्रार्थना पत्रों पर तहसीलदार को प्रतिवेदन प्रेषित करते हैं, ठीक है। तो ये पटवारी होता क्या, देखो यहाँ पर देखिए, राजस्व विभाग का ग्राम लेवल का अधिकारी होता है। विभिन्न स्थानों पर अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। इसको कारनाम अधिकारी या सान बोगरू, लेखपाल वगैरह कह कहा जाता है। भारतीय उपमहाद्वीप के ग्रामीण क्षेत्रों में प्रशासनिक पद होता है। इसके अलावा भूमि भूमि संबंधी विवाद का ये निपटारा करते हैं और कई प्रमाण पत्र ये जारी करते हैं। हैसियत जाति, आय, निवास, आपदा इन्हीं के माध्यम से जारी होता है और ये एक महत्वपूर्ण बिंदु पर प्रार्थना पत्रों को तहसीलदार को प्रेषित करते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, इसका इतिहास क्या है, कब से यह पटवारी का पद सृजित किया गया, इसके बारे में देखेंगे, ठीक है। पटवारी देखिए, इसमें देखिए, पटवारी प्रणाली की शुरुआत सर्वप्रथम शेरशाह सूरी के शासनकाल के दौरान हुई। देखिए, इसका ऐतिहासिक महत्व भी है, ठीक है। तो शेरशाह सूरी के शासनकाल में इसकी शुरुआत हुई थी और बाद में अकबर ने इस प्रणाली को बढ़ावा दिया। ब्रितानी शासनकाल यानी ब्रिटिश शासनकाल के दौरान इसमें मामूली परिवर्तन हुए, लेकिन प्रणाली जारी रही, ठीक है। ब्रिटिश ब्रिटिश काल में भी ये जारी रही, इसमें मामूली परिवर्तन किए गए। उन्नीस सौ अठारह में सभी गांवों में सरकार प्रतिनिधि के रूप में लेखपाल नियुक्त किए गए, ठीक है। उन्नीस सौ अठारह में यानी ब्रिटिश काल में सभी गांवों में सरकार प्रतिनिधि के रूप में लेखपाल या लेखपाल या पटवारी, इसको पटवारी अलग अलग स्थान पर लेखपाल पटवारी कहा जाता है, पटवारी नियुक्त किए गए, ठीक है, उन्नीस सौ अठारह में ब्रिटिश काल में। आगे चलते हैं, यहाँ कुछ और ऐतिहासिक जानकारी है, इसको देखेंगे। राजा टोडरमल जो अफगान बादशाह शेरशाह सूरी के दरबार में भू अभिलेख का मंत्री था, के द्वारा जमीन संबंधी कार्यों के संपादन के लिए पटवारी पद की स्थापना की गई थी। पटवारी शासन एवं निजी भूमियों के कागजात को संधारित करता है। ब्रिटिश राज में इसे सुदृढ़ कर जारी रखा गया। आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, उत्तर भारत और पड़ोसी देश के पाकिस्तान में पटवारी शब्द प्रचलित है। देखो आप देखो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पॉइंट है, पट, पड़ोसी देश पाकिस्तान में भी पटवारी का पद प्रचलित है, क्योंकि पाकिस्तान पहले भारत का ही हिस्सा था और ब्रिटिश काल में यह पद सृजित किया गया था, तो पाकिस्तान में भी यह पटवारी पद प्रचलित है। गुजरात, महाराष्ट्र में 1918 तक इन्हें कुलकर्णी देखो ये गुजरात महाराष्ट्र में उन्नीस सौ अठारह तक इन्हें कुलकर्णी कहा जाता था, जिससे खत्म कर तलाटी कहा जाने लगा गुजरात और महाराष्ट्र में। तमिलनाडु में पटवारी को कर्णम या अधिकारी कहा जाता है, ठीक है। तो अलग-अलग स्थानों पर इसको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। आगे चलते हैं, ठीक है। यहाँ कुछ और जानकारी दी गई है। गांव में गरीब किसान के लिए पटवारी ही बड़ा साहब होता है। पंजाब में पटवारी को पिंड दी माँ, गांव की माँ भी कहा जाता है। राजस्थान में पहले पटवारियों को हाकिम साहब कहा जाता था, ठीक है। अब कुछ आंकड़े देख मैं यहाँ पर देना चाहूँगा। पटवारियों के बारे में कोई केंद्रीकृत आंकड़ा नहीं है। राजस्थान में लगभग बारह हज़ार पटवारी पद, पद हैं, तो मध्य प्रदेश में ग्यारह हज़ार छः सौ बाईस, छत्तीसगढ़ में तीन हज़ार पाँच सौ, उत्तर प्रदेश में पटवारी के पद चौधरी चरण सिंह के ज़माने में ही समाप्त कर दिया गया था और अब उन्हें लेखपाल कहा जाता है, जिनकी संख्या लगभग सत्ताईस हज़ार तीन सौ तैंतीस है। उत्तराखंड में इन्हें राजस्व पुलिस कहा जाता है और राज्य के पैंसठ फीसदी हिस्से में अपराध नियंत्रण, राजस्व संबंधी कार्यों के साथ ही वन संपदा की हकदारी का काम पटवारी ही संभाल रहे हैं, ठीक है। तो इन्हें पटवारी को कुछ आ, कुछ पुलिस के अधिकार भी इन, इन्हें पहाड़ी स्थानों पर हैं, इनके अधिकार कुछ ज़्यादा हैं पहाड़ी स्थानों पर उत्तराखंड में, ठीक है। कुछ कानूनी अधिकार भी इन्हें हैं और बाद में इन्हें कानून को भी कहा जाता है। इसके अलावा वन संपदा के कुछ हकदार, कुछ अधिकार भी इनको हैं, उसकी देखभाल भी ये करते हैं। आगे चलते हैं। हाँ, यहाँ पर देखिए ये सूचना मैंने कुछ जुटाई है। बाकी जब इसकी विज्ञप्ति जारी होगी तो मैं अलग से इसमें एक वीडियो बनाऊंगा। यहाँ पर देखो यूके पटवारी लेखपाल पे स्केल, इसका जो पे स्केल है हार्ड कैंडिडेट्स को लगभग बावन सौ का इसमें पे ग्रेड है, बावन सौ का पे स्केल है और बावन सौ पे स्केल जो बावन सौ बीस हज़ार दो सौ का है, यानी बावन सौ बीस हज़ार दो सौ का लगभग पे स्केल है पर पर मंथ है। इसके अलावा कैंडिडेट्स में ग्रेड पे भी मिलेगा अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे प्रतिमाह। ये पहले का है, अभी की जब विज्ञप्ति जारी होगी तो इसके बारे में फिर मैं इसके बारे में चर्चा करूंगा। अब देखिए यूके आयु क्या है। यूके पटवारी पद कैंडिडेट्स की आयु 21 वर्ष से अधिक होनी चाहिए अप्लाई करने के लिए और 28 वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है। पटवारी के लिए 21 वर्ष से अधिक और 28 वर्ष से कम होनी चाहिए। पहले की जानकारी है, जब नई विज्ञप्ति जा, जारी होगी तो उसमें भी आयु का विवरण होगा। फिलहाल आप इससे एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। यूके लेखपाल का जो पद है, इच्छुक कैंडिडेट्स का जो लेखपाल के पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनकी आयु 21 से 35 वर्ष के बीच होनी चाहिए, ठीक है। तो पटवारी के लिए भले आयु कम है 21 से 28 वर्ष, लेकिन जो लेखपाल का पद है उसके लिए 21 से 35 वर्ष आयु निर्धारित की गई है, ठीक है। तो जो लोग आयु पूरी कर चुके हैं 28 वर्ष के, वो लेखपाल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब देखो यहाँ पर कुछ क्वालिफिकेशन की बात कही गई है, जब विज्ञप्ति आएगी तो फिर से चर्चा करेंगे। यहाँ पर देखिए यूके पटवारी लेखपाल रिक्रूटमेंट क्वालिफिकेशन है। कैंडिडेट्स को किसी मान्यता प्राप्त संस्थान या बोर्ड से दसवीं और बारहवीं का उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके अलावा कैंडिडेट्स को अधिकृत विश्वविद्यालय या संस्थान से स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। और साथ में कंप्यूटर डिप्लोमा भी मांगा जाता है, ठीक है। कंप्यूटर डिप्लोमा भी मांगा जाता है स्नातक के साथ में, ठीक है। आगे चलते हैं। हाँ, अब मैं यहाँ पर सिलेबस डिस्कस करना चाहूँगा। उत्तराखंड जो, जो पटवारी भर्ती परीक्षा का सिलेबस है उस पर अब आते हैं। उत्तराखंड यूके पटवारी लेखपाल सिलेबस, सामान्य विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, इंटरनेट, भारत का इतिहास, संस्कृति, पुरातत्व, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भारतीय राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, भारत का भूगोल एवं जननांकिकी, लोक प्रशासन, उत्तराखंड का भूगोल एवं जननांकी, उत्तराखंड का आर्थिक, राजनीतिक, प्रशासनिक परिवेश, उत्तराखंड के आर्थिक एवं प्राकृतिक संसाधन, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय समसामयिक घटनाएँ, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय क्रीड़ा एवं खेलकूद से संबंधित प्रश्न, उत्तराखंड राज्य का इतिहास, ऐतिहासिक, पौराणिक एवं पुरातत्व से संबंधित स्थल, पर्यटन एवं धार्मिक स्थल एवं घटनाएँ, लोक साहित्य, परंपराएँ, रीति रिवाज, वेशभूषा, मेले, त्योहार, गायन, लोक नृत्य, वाद्य वाद्य यंत्र आदि। तो इस संबंधित जो एक सिलेबस है ये सौ नंबर का पहला प्रश्न पत्र होगा, ठीक है। तो इसमें उत्तराखंड की संपूर्ण जानकारी और इसके अलावा सामान्य अध्ययन की जानकारी, इससे संबंधित ये सिलेबस आपका होगा। ये पहला प्रश्न पत्र होगा सौ नंबर का, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, ठीक है। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, आप सिलेबस को देख सकते हैं, ठीक है। आगे चलता है, इसमें कंप्यूटर संबंधित जानकारी भी अपेक्षित है। आगे चलते हैं। हाँ, इसके अलावा जो दूसरा प्रश्न पत्र होगा पचास नंबर का, उसमें देखिए सामान्य बुद्धिमत्ता से संबंधित शाब्दिक, गैर शाब्दिक दोनों प्रकार के प्रश्न होंगे। इसमें सदृश्य, इसमें सादृश्य, समानताओं तथा अंतर स्थानिक कल्पना, समस्या समाधान, विश्लेषण, निर्णय लेना, दृश्य स्मृति, विभेद, अवलोकन संबंध, अवधारणा, श्रृंखला, अंकगणितीय गणना, सांख्यिकी अभिलेख एवं रेखा चित्रों के रूप में प्रस्तुत सूचना से निष्कर्ष निकालना एवं उनका निर्वाचन करना तथा, तथा अन्य विश्लेषण कार्य से संबंधित प्रश्न होंगे। ये पचास नंबर का होगा, ठीक है। तो ये कौन सा है? तो ये सामान्य बुद्धिमत्ता और अंक अंकगणितीय योग्यता, ये दूसरा प्रश्न पत्र होगा। इसके अलावा पचास नंबर का एक और भाग इसमें है जिसमें आपसे भाषा प्रचलित, देखो प्रदेश की प्रचलित भाषाएं, बोलियों से संबंधित शब्दावली, हिंदी भाषा के मुहावरे, वर्तनी, लोकोक्तियाँ, विलोम, अनेक अनेकार्थक, पर्यायवाची, उपसर्ग, प्रत्यय, संधि, विग्रह, अलंकार, समास, प्रशासनिक, विधिक शब्दावली, ठीक है। तो इसके भी पचास प्रश्न लगभग पूछे जाएंगे। तो इस प्रकार ये आपका प्रश्न पत्र जो होगा वो दो सौ नंबर का होगा, ठीक है। जो आपका जो प्रश्न पत्र होगा वो 200 नंबर का होगा, ठीक है। तो 200 में जो 100 नंबर का होगा वो तो आपका जीएस होगा, यानी सामान्य अध्ययन होगा, और 50 नंबर का आपका जो होगा वो होगी सामान्य बुद्धिमत्ता, ठीक है। जो पचास नंबर का होगा आपका रीजनिंग, ठीक है। और जो पचास नंबर का होगा वो होगा लैंग्वेज, यानी हिंदी भाषा, हिंदी भाषा, ठीक है। तो इस प्रकार टोटल जो आपका प्रश्न पत्र होगा वो 200 नंबर का होगा, ठीक है, ठीक है। तो ये थी ये ये थी पटवारी भर्ती परीक्षा से संबंधित सामान्य जानकारी। मुझे उम्मीद है कि आपको ये जानकारी इस अच्छी लगेगी और इससे आपको फ़ायदा होगा। इसी के अनुसार आप अपनी रणनीति तय कर सकते हैं। अभी इसका नोटिफिकेशन, ये एक सामान्य जानकारी मैंने आपको दी है इस वीडियो में, इसका विज्ञप्ति अभी जारी नहीं हुई है। देखो जब विज्ञप्ति आएगी तो उसमें हो सकता है कुछ परिवर्तन इसके मानकों में हो, इसके सिलेबस में हो, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन फिलहाल आप इस वीडियो को देख के एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि परीक्षा किस प्रकार की है, उसकी प्रणाली किस प्रकार की है और पटवारी का पद क्या है। यहाँ पर भी मैंने इस पर चर्चा की है, उसका सिलेबस क्या है उस पर चर्चा मैंने की है और किस तरीके से आप इसकी तैयारी कर सकते हैं इस पर भी मैंने आपको जानकारी दी है, ठीक है। तो बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा, तब तक आप इस वीडियो को देखिए और इससे आपकी अपनी रणनीति आप बना सकते हैं आगे की आपने क्या करना है, ठीक है। तो बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपनी तैयारी को जारी रखिए और इस लॉकडाउन में अपना ध्यान रखिए और कोरोना जो कोरोना के प्रति सजग रहिए, ठीक है। बाकी की जानकारी मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक तुरंत पहुँचे। बाकी की जानकारी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you. नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।